ब्रादवे तोहडे विदेश जान दे सुपने अनुदेवेगा हकीकत दी उडान जादा ये intention देखने को मिली कुछ universities ने भी ये कह दिया कि आप 2024 September के लिए apply करो उन्होंने इसलिए कह दिया क्योंकि उनका intake ही January में नहीं होता So mostly universities जो बड़ी हैं उनका intake ही September का होता है Now present situation क्या है पिछले कुछ दिनों से आपने देखा होगा कि ये मुद्दा almost cool down हो चुका है इसमें कुछ भी नई development नहीं हो रही है इसमें किसी तरह का भी कोई भी government या diplomatic interference या further communications ज़्यादा नहीं चल रहे है Things are like a standstill और दोनों government आप इस मुद्दे को कदम करना चाहते हैं उनके अपने कोई diplomatic reason होंगे एक दूसरे के साथ इस तरह की चीज़ें जो वो करते हैं बट इसका impact student तक जाएगा इसकी possibility almost zero है सो जो बच्चे January intake के लिए अपनी applications चला रहे हैं यहां वो January intake के लिए आने वाले दिनों में travel करेंगे I can give you with a full confidence with my experience आपको किसी तरह का कोई भी trouble ना तो application चलाने में आएगा ना वीजा लेने में आएगा ना ही travel करने में आएगा यह दोनों countries they are very mature economies of the world और यहां पर ऐसा कुछ भी हलका नहीं होने वाला है कि जिसके कारण आप लोग disturbed हो जाएं सो निश्चिंत बेफिकर Canada की अपनी application लगाएं travel चलाएं लंबा जोड़ा इस पर भाशन देने वाली कोई बात नहीं है मैं सीधे और साफ शब्दों में information को देना जादा बलीव करता हूं तो जो मैंने कहा है बिल्कुल ऐसा ही होना है कोई भी बच्चा अपने मन में किसी तरह की कोई भी confusion January intake के लिए ना रखें और Broadway के साथ application आप चलाना चाहते हैं Canada की चलाना चाहते हैं तो आप पूरा case एक package में चला सकते हो यह भी बता दूँ प्राइवेट college नहीं जाओगे जिस college में आप जाना चाहते हो जिस college में आप eligible हो आप उसी college में हमारे साथ apply कर सकते पैसे देने होंगे वीजा लगने के पाद थाइंक यू